एक्सेलशी डियोज में आप सभी का स्वागत है मैं उरुतिश कुपता दर्शको भाजपा और पीडीपी के कोलेशन गोर्मेंट गिरने के बाद आम जनता आज तक बेसबरी से पॉपलर गोर्मेंट का इंतजार कर रहे हैं और जिस तरह से अब संकेत मिल रहे हैं और संभवत इस वर्ष विधान सभा के चुनाव होंगे और यहाँ पर पॉपलर गोर्मेंट बन कर आएगी उससे पहले कहीं तरह की तियारियां की जाती हैं पुलिटिकल पार्टी की बात करें कौमन मैन की बात करें या फिर डिपार्टमेंट की बात करें हर तरह की तियारियां की जात इस वक्त मेरे साथ जो है सपना कोतवाल मैम है जिनका अनुभव जो है लेते हुए उनसे चर्चा करेंगे और जिस तरह से उनके अनुभव का फाइदा उठाते हुए मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने जो है उनने जिम्मेदारी भी सोंपी है आए चर्चा करते हैं विस्त तरह के एक्टिविडी जो हैं वो देखने को मिली फीमेल्स की पर्टिकलों बात करें फॉस्स रैम वोटर की बात करें यूओ ऑं की बात करें वो देखने को मिली और कहीं awakर पर पिंक बोलिंग स्टेशन जो आप लेती हैं थैंक यू सो मच आपने जो अभी बोला कि लोग सवा इलेक्शन को लेके हाँ बिल्कुल सही है उसमें हमारे यहां से जो हमारे चीफ एलेक्टर ओफिसर है पंडरोंगा पोले सर और इलेक्शन कमिश्र ओफ इंडिया की गाइडलाइन्स के मताबिक हम लोगों ने स्वीप की और मीडिया की आप लोगों के माधियम से लोगों में परचार इस बात का बहुत अच्छा हुआ सारे डिस्टिक अपनी अपनी उनकी बहुत बड़ी महनत है जिसके वैसे मतलब कि यह एक बंदे का काम नहीं है न यह दिस इस टीम वर्क राइट डिरेक्शन उपर से फ्लो करते हैं तो वैसे ही सारे डिप्टी कमिशनर्स ने अपने अपने जिले में बहुत अच्छा सुईप का काम किया और जिसके तैयत यह हुआ कि आपने देखा कि वोटर टर्न आउट हमारा बहुत अच्छा रहा जिससे इलेक्शन कमिशन उप इंडिया और गौशन ने भी इ स्टार्ट के जरस्मेशल समर्रे विजन होता है इलेक्टर रोल में एंडरॉल वो बच्चे जो एक जुलाई दोहजाओ शौबिस तक अठारा साल के हो चुके हैं उनको अब हो चुके जब पहले एलेक्शन दे पहले फर्स्ट एलेक्टर रोल जो बना था इसका सम्रे वो प कर सकते हैं। कि उनको बिये लौ को उने अगर बच्चों को नहीं पता होता, फो अपनी पेरंट्स को घर में किसी को भी बता हैं, पहला नंबर तो बिये लौ के साथ उनको रापता करें, तो सबसे बेस्ट है कि वो फॉर्म नंबर लेक्टर रिजिस्ट्रेशन ऑफिसर होता है तो उसका भी ये फर्ज होता है कि वो अपने जो उसके एरिया के जो लोग है उनको एंडरोल करें अब यहां से भी अगर आपको लगता है कोन जाएगा इतना वोर हो गया हम लंबी क्यू में या मिलेगा नहीं मिलेगा तो आप अ लिए एक आईडी से बहतरी नाईडी कोई नहीं और बाद में यह बोलते हैं कि यह अच्छा नहीं हुआ वो अच्छा नहीं हुआ सबसे पहले आप वोटर तो पनिए आप पार्टिस्पेट तो करिए अगर वोटर ही नहीं है और बोलते जाएंगे और वहां पे वोट देन नहीं करवा पाते हैं इसकाराण वो वोटकास्ट नहीं करपाते हैं और वहां जाकर जो है जहां पर बूत होता है वहां हंगामा भी किया जाता है। आपको आपको एक मोगा दिया जाता है तिल फाइनल पॉब्लिकेशन आपको इतना अच्छा ही कार्ड होता है खुद भी मेंमरी रहती है कि हमारी first anniversary हो हमारी first कोई okay जो हमें याद रहते हैं हमें first vote भी याद रहते हैं तो मैं जिस तरह से चुनावों का संकेत तो साफ नजर आ रहा है तो किस तरह की activities जो है इस वर्श हमें विधान सब चुनावों के लिए में देखने को मिलेंगी देखिए जैसे जैसे हमें direction आएंग है तो यह step जब 9 अगस्ट तक है मैं यह भी बता दूँ 25 जुलाई से लेकि 9 अगस्ट तक ही भर दसको आप आओगे तो फिर अगर वो एक्स्टेंड नहीं होती है तो फिर हम भी कुछ नहीं कर सकते हैं और यह क्यूंकि उसके पास भी एक phase होता जिसमें उसने को cross check करने जिसा हमें बुला जाएगा तो इन विधान सबा चुनाओं के लिए उनके लिए क्या instructions रहेंगी देखिए लोग सबा चुनाओं में भी हमारे जो CEO साब ने उनको simplify करने के लिए बहुत मेहनत करवाई थी कि ताकि यह और आपने देखा होगा इसके पिछला जो election हुआ था य मुकाबले इस election में migrants ने ज्यादा voting करी हुई है वह इसलिए कि सर ने थोड़ी हमसे ज्यादा efforts लगवाए मैनत करवाई एक चीजों को थोड़ा सा simplify करने की कोशिच की थोड़ी facility अच्छी कर दी बूट्स बड़े अच्छे लगते अब आप बोरिंग से नहीं जैसे starting में होत लेक्स में plantation हुई है लोग सबा में तो सेम यही pattern यहां भी फॉलोगा just to attract the voters as well as to ecosystem को भी सब balance में बनाते हुई election होगी मैं जिस तरह से युवां की बात करें कुछ युवा जो है बाहरी राज्यों में चले गए हैं कुछ महीलाओं की बात करें उनकी शादियां जो है वहाँ हो गई हैं तो कही न कहीं जो है वहाँ पर भी वोटकास्ट कर रहे होती हैं और यहाँ पर भी कहीं बार जो है वोटक का फॉल्ट है अगर कोई एक्षिन होगा तो उसके उपर होगा अगर वह पकड़ा जाता है कि दो जगा वोट नहीं आप दे सकते हो वहां भी देगा वोट यहां में एक जगा तो इसको डिलीट कराने ही पड़ेगा अगर वह सोचने कि ठीक है चलाकी कर लेते हैं आज हो जात मैं जमो वासियों से और पूरे जमो कश्मीर के लोगों से यही एक रिक्वेस्ट करूंगे कि आप जो 18 प्लस बच्चे हैं जो घर में आपके बच्चे 18 प्लस हो गए हैं या जो इन्रोल नहीं है या जिसका नाम करेक्ट नहीं है तो यहीं आपके पास 25 से लेके 9 अगस्त अगर नहीं मिलता है तो 1950 यह एक हमारा टोल फ्री नंबर है 1950 आप जहां से भी आप किसी को वोटिंग कॉल करेंगे तो वो जो फोन जो है वो सीधा उस जिप्टी कमिश्टर के आफिस में जाएगा और आपकी जो आपको जो भी जाए जिस भी तरीके के जानकारी चाहिए व एलो तसिलदार वेब साइट देन डाइल नाइन फाइफ जीरो यह तो किती मेहनत का काम है तो महीं डेडलाइन जो है नो अगस्त है अगर कोई मिस कर देता है तो नेक्स चैप देखे मैं वो एसी आइक किसी को एक्स्टेंड करता है तो ही होती अधर डेडलाइन इस नाइन तो अब वोटर्स को भी सचेत हो जाना चाहिए और खास कर जो 18 प्लस जो इलिजिबल हो गए हैं फर्स टाइम वोटकास्ट करने के लिए उनमें तो एक क्रेजिनेस जो है वो भी देखने को मिलती है एक्साइटमेंट भी रहती है लेगिन उससे पहले जो है अगर आप वोटकास्ट करना चाहते हैं तो आपको जो है अपने आपको एनरोल करना होगा और यहाँ पर कहीं तरह की प्लैटफर्म जो है उपलब्ध हैं कहीं तरह की जानकारियां जो आपको आपको आउफलाइन जो है आप रिजिस्टर हो जाए और तब जाकर आप वोटकास्ट करें अपनी पॉपलर गोर्मेंट को जो है आप चुन सकते हैं फिलाल नितिन कनोतर और मुझे आनकर दिश कुपता को दीजी जाज़त और आप देखते रहें एक्सेलची नियूज